माता बहनों, आज मैं सिखाऊंगा आपको कि इन लवर पैंटों की सिलाई कैसे करते हैं। ज़्यादातर माता बहनों की यही परेशानी रहती है, वो सुई बदल बदल के देखती है, ग्यारह नंबर, चौदह नंबर, सोलह, अठारह, लेकिन फिर भी ये सिलाई जो है इनकी ऐसे आती है। देख सकते हैं किस प्रकार ये टेप दे रही है, बिल्कुल भी टाँका नहीं ले रही। आज इसी का सोल्यूशन मैं बताऊंगा। ये समस्या तकरीबन सभी माताओं बहनों के साथ है, अक्सर इन छोटी मशीनों के अंदर। मैं राजेंद्र कुमार स्वागत करता हूं आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं टेलर का काम करता हूं, मेरे पास तो बड़ी मशीन है उसमें तो ये दिक्कत नहीं आती, लेकिन ये छोटी मशीन होती है इनमें इस प्रकार आती है दिक्कत। ये देख सकते हैं आप, इस तरह ये निकल गया, ये सिलाई नहीं हो रही इनकी। तो आज क्या करेंगे हम, जैसे हमने ये एक तो इसको देखना है, ये ये पंजा जो है बिल्कुल ये लूज ना होना चाहिए, थोड़ा ज़्यादा टाइट होना चाहिए, यानी कि जो दाब है इस पर ज़्यादा दाब होनी चाहिए, अच्छी दाब होनी चाहिए इस पर पंजे की। तो इसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको थोड़ा टाइट करेंगे इस प्रकार। इस पेच को, इसको घोड़ा ही बोलते हैं, पंजा ही बोलते हैं, इसको थोड़ा देख लेते हैं ये कितना दाब दे रहा है। नॉर्मल दाब है, थोड़ी और कर लेंगे इसको इस प्रकार। ये अब थोड़ी ज़्यादा दाब आएगी तो ज़्यादा दाब रहेगी तो इसलिए भी सिलाई ठीक करेगा। और दूसरा काम क्या करना होगा हमें, अब देख सकते हैं फिर भी सोल्यूशन नहीं हुआ है, देख सकते हैं आप आधी सिलाई ही कर रहा है अभी। तो इसके लिए अब क्या करेंगे हम, जो हमारे पास ऐसी तेल की कुप्पी होती है, ये तेल होता है मशीन का, अब इससे इस गट्टी को ऐसे भिगो लेंगे। ये पूरे इंटरनेट पे आपको कोई नहीं बताएगा, आपको सुई बदलने की आवश्यकता नहीं होगी क्योंकि सोलह नंबर की सुई से भी काम चल जाएगा। वैसे चौदह ग्यारह पतली सुई होती है और वो बार बार टूट जाती है, आपको बड़ी दिक्कत होती है। और अब ये डब्बी, इसमें जो फिरकी पे तागा होता है इसमें भी आप थोड़ा तेल डाल लेंगे इसको, यानी कि थोड़ा तेल से गीला करें, पानी से नहीं। जो मशीन का तेल होता है हमारे पास कुप्पी होती है, इससे गीला करें। तो मैंने मैंने इसमें तेल कुप्पी को कुप्पी से इस गट्टी को तेल से भिगो लिया और जो फिरकी है उसके अंदर भी तेल डाल लिया। पहले ये सिलाई देख सकते हैं आप इस प्रकार आ रही थी, अब देखते हैं कुछ सोल्यूशन हुआ क्या। तो अब देख लीजिए सिलाई बिल्कुल बराबर सिलाई, बिल्कुल परफेक्ट सिलाई आ रही है, ऊपर नीचे साफ सिलाई आ रही, कोई टेप नहीं इसके अंदर। अब मैंने क्या किया, थोड़ा तो ये टाइट किया है, यानी इसमें थोड़ी दाब ज़्यादा होनी चाहिए एक तो, और दूसरा इसके अंदर तेल ऊपर इस गट्टी पे तेल डाल लिया है कुप्पी से, और जो नीचे भी तेल डाल लिया है। तो आप सिलाई देख सकते हैं आप। अब इसकी सोलह नंबर की सुई है, एक दो टेप तो दे सकती है ये, क्योंकि इसमें थोड़ी ज़्यादा स्पीड में मशीन को चलाएंगे आप तो ये समस्या भी आपको नहीं आएगी। थोड़ी स्पीड, मशीन की स्पीड थोड़ी ज़्यादा चलाएं इस प्रकार, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। मैंने सुई नहीं बदली इसकी, देख सकती हैं सिलाई सोलह नंबर की सुई है। आप इसमें चाहे तो ग्यारह चौदह की लगा सकते हैं, लेकिन वो बार बार टूटने की समस्या आएगी। जैसे कि इधर ये गांठ आएगी, इस पर टूट जाएगी और इस पर रबड़ पे टूट जाएगी तो आपको समस्या होगी। देख सकती हैं आप कितनी अच्छी सी फिनिशिंग आई है। ज़्यादातर माता बहनें परेशान रहती हैं। मैं टेलर का काम करता हूँ, मेरे पास बड़ी मशीन है, मेरे पास ये शिकायत आती रहती है कि हम इन लवरों को कैसे सिमें। सोलह नंबर ग्यारह नंबर सभी सुइयाँ चेंज कर कर देख लेती हैं माताएं बहनें, लेकिन इस समस्या का हल नहीं होता। तो मैं टेलर होम टेलरों के पास इन चीज़ों के लिए एक फार्मूला होता है, यही फार्मूला है। वैसे तो हम किसी को ये बताते नहीं, लेकिन माताओं बहनों की परेशानी को देखते हुए मैंने ये फार्मूला बताया है, तेल वाला, और थोड़ा इसको टाइट कर लें बस। चाहे आपकी सोलह नंबर की सुई है वो भी चल जाएगी। देख सकती हैं आप, चाहे चाल भी आप मोटी पतली कर सकती हैं, जो सिलाई आपकी आएगी ठीक आएगी, लेकिन थोड़ी नन्ही चाल ही रखें। बिल्कुल परफेक्ट सिलाई आ रही है माता बहनों। माता बहनों, अगर आपको सिलाई ठीक से ना आ रही हो, कोई भी मशीन के अंदर प्रॉब्लम है, तो ये वीडियो मैं जल्द लेकर आऊँगा। चैनल पे आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक कर लेना। और इस चैनल पे मैं सिलाई मशीन से संबंधित जो भी दिक्कत होती है वो वीडियो लेकर आऊँगा। जो भी मशीन के अंदर प्रॉब्लम होती है आपकी, जैसे कि तागा लूज, नीचे का ऊपर का और सुई का परफेक्ट ना बैठना, किसी प्रकार की टेप देना, इस प्रकार आम कपड़े पर भी कई बार मशीन टेप देती है या नीचे गुंडी या ऊपर गुंडी देती है, या मशीन में कोई भी खराबी है, तो ये सभी प्रकार की वीडियो मैं इस चैनल पर लेकर आता रहूँगा। माता बहनों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक्स।